दिवाली के पहले दिन की बात करें तो वो है वसुबारस, जिसे गोवत्स द्वादशी के नाम से भी जाना जाता है। यह दिन विशेष रूप से किसान परिवारों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस दिन गौ माता और उनके बछड़े की पूजा की जाती है।
वसुबारस हिंदू धर्म का एक महत्वपूर्ण त्योहार है जिसे दिवाली के पहले दिन के रूप में मनाया जाता है। इसे गोवत्स द्वादशी या वसुबारस भी कहा जाता है। इस दिन मुख्य रूप से गाय और बछड़े की पूजा की जाती है, जो भारतीय संस्कृति में मां के समान मानी जाती है। वसुबारस को मनाने का मुख्य उद्देश्य गायों के प्रति आभार व्यक्त करना और उनकी देखभाल व सुरक्षा का संकल्प लेना है। गाय को धन और समृद्धि का प्रतीक माना जाता है और इस दिन लोग उनकी पूजा करके अपने घर में सुख, शांति और समृद्धि की कामना करते हैं। इसके अलावा यह दिन खेती-बाड़ी और पशुपालन से जुड़े लोगों के लिए विशेष महत्व रखता है, क्योंकि गाय कृषि और ग्रामीण जीवन का एक अहम हिस्सा होती है। वसुबारस का त्योहार हमें प्रकृति और पशुओं के साथ सह अस्तित्व और उनके प्रति संवेदनशीलता की भावना को बढ़ावा देता है। ज्ञात हो कि भारत के अधिकांश हिस्सों में कार्तिक कृष्ण द्वादशी को गोवत्स द्वादशी मनाई जाती है। धार्मिक शास्त्रों की माने तो यह दिन भाद्रपद और कार्तिक कृष्ण पक्ष की द्वादशी को विशेष तौर पर गोवत्स द्वादशी के रूप में मनाया जाता है। पुराणों में गौ के अंग प्रत्यंग में देवी देवताओं की स्थिति का विस्तृत वर्णन प्राप्त होता है। पद्म पुराण के अनुसार गाय के मुख में चारों वेदों का निवास है। उसके सींगों में भगवान शिव और विष्णु सदा विराजमान रहते हैं। गाय के उदर में कार्तिकेय, मस्तक में ब्रह्मा, ललाट में रुद्र, सींगों के अग्रभाग में इंद्र, दोनों कानों में अश्विनी कुमार, नेत्रों में सूर्य और चंद्र, दांतों में गरुड़, जिह्वा में सरस्वती, अपान यानी गुदा में सारे तीर्थ, मूत्रस्थान में गंगा जी, रोमकूपों में ऋषिगण, पृष्ठभाग में यमराज, दक्षिण पार्श्व में वरुण एवं कुबेर, वाम पार्श्व में महाबली यक्ष, मुख के भीतर गंधर्व, नासिका के अग्रभाग में सर्प और खुरों के पिछले भाग में अप्सरा स्थित है। हिंदू धर्म में गाय को गोमाता कहा जाता है। धर्म में गाय का महत्वपूर्ण स्थान है और वसुबारस गाय के सम्मान का दिन है।
वसुबारस हमें सिखाता है कि हमें अपनी धरती और पशुधन की कद्र करनी चाहिए, क्योंकि वे हमारे जीवन के आधार है। इस वसुबारस हम भी अपनी गायों और प्राकृतिक संसाधनों की सुरक्षा का संकल्प लें। हैप्पी दिवाली।